काकः कृष्णः पिकः कृष्णः कह भेदः पिक्का क्यों। वसंत समय प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। आपने ये संस्कृत का श्लोक तो सुना होगा। इसमें बताया गया है कि जिस प्रकार कौवा काला होता है, उसी प्रकार कोयल भी काली होती है और दोनों में कोई भेद नहीं किया जा सकता है। लेकिन जब बसंत ऋतु आती है तो सुबह सुबह कोयल मधुर स्वर में गाने लगती है। यानी कौवे और कोयल की पहचान सिर्फ वाणी से की जाती है। सपने में आपको कोयल और कौवा एक साथ बैठा हुआ दिखाई देते हैं तो ये सपना आपके लिए अशुभ संकेत नहीं देता है। ये सपना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले दिनों में आपके पास दो रास्ते होंगे, एक रास्ता सही होगा और एक गलत। आपको सही अनुमान लगाना है कि कौन सा रास्ता सही है। देखने में दोनों रास्ते एक जैसे ही लगेंगे। आथ इस सपने के बाद आप थोड़ा असमंजस में पड़ सकते हैं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं।
हमें कमेंट करके बताएँ।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Saroj Astro को सब्सक्राइब करें।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान।